हर्याना के राजपाल स्रिमान सत्तदेव नारायन आरिय जी हर्याना के लोकप्रिय मुक्हमंत्री स्रिमान मनोहरलाल जी खटर केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे सहयोगी चौदरी विरेंद्र सींजी राव इंद्रजित्सी जी राज सरकार के सभी मंत्री महोदय कुछ यहां बैटे हैं कुछ वहां बैटे हैं और भारी संग्या में पधारे हुए हर्याना के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों अभी जैसे हर्याना के मुख्यमंत्री जी बता रहे थे कि मुझे कई बार आपके बीच आने का मोका मिला है और अब तो खोड़ी देर में ही दो बार आ चुका आपके बीच में पिछली बार जब मैं आया था तो चौधरी छोटो राम जी की विशाल प्रतिमा का अनावरन करने का मुझे आउसर मिला था ये प्रतिमा हर्याना के गवरव का प्रतीख है आज फिर से मैं हर्याना में हूँ जहां प्रदेश को 3,300 करोड रुपिय से जादा की सौगात मिली है आज हर्याना ने चोटर्फा विकास की दिशा में एक और मजबूत कदम उठाया है साथियों हर्याना की इस भूमी पर ग्यान का प्रकास तो है साहस की गवरव गाथा भी जुड़ी हुई है लदाख में रेजांगला पोस्ट पर 18,000 फूट की उचाई पर हुरी लड़ाई को कल ही 56 वर्ष पुरे हुए है इस लड़ाई में हर्याना के सपूतों ने परम वीर चक्र विजेता मेजर सैतांसी के नित्रुतों में जम करके लोहा लिया था इस युद्ध के शहीदों में अनेक हर्याना के इसी छेत्र के थे उन्होंने दिखा दिया था कि हर्याना का मतलब होता है हिम्मत हांसला खोस और हम सफर मैं रेजांगला पोस्ट पर सहीद हुए देश के बीर जवानों को सद्धांजली देता हूँ उनको नमन करता हूँ साथ्यों आज का दिन हर्याना के लिए बहुत महत्वपून है अभी कुंडली मानेसर परवल एक्ष्प्रेस वेको देश को समर्पित करने का मोका मिला है इसका पहला चरण दो वर्ष पहले पुरा हो गया था दूसरा चरण जो कुंडली से मानेसर तक 83 किलोमेटर लंबा है उसका आज लोकारपन किया गया है इसके साथ ही अब 135 किलोमेटर का एक्ष्प्रेस वेक पूरा हो गया है इसके साथ ही करीब 500 करोड की लागत से बनी वडलबगर्ड मुझे सर मेट्रो लाइन की शुरूआज भी की गई है ये दोनों योजनाएं जहां कनेक्टिविटी को लेकर इस ख्षेत्र में नई क्रांती लाएगी वही स्री विश्व कर्मा काउशल विश्व विज्याले के जरिये यहां के युवाओं को नई ताकत मिलेगी भाईयों और बेहनों आज का ये अवसर दो तस्वीरों को याद करने का अवसर है एक तस्वीर वर्तमान की है ये तस्वीर है कि जब संकल्प लेकर कोई कारिय किया जाता है तो उसे सिद्धी भी मिलती है ये तस्वीर भारतिय जनता पार्टी सरकारों की कारिय संस्कृती की है हमारे कारिय करने के तरीके की है वही दूसरी तस्वीर हमें पहले की सरकार के समय में कैसे काम होता था इसकी बराबर याद भी दिलाती है वह तस्वीर याद दिलाती है कि इस एक्सप्रेस वे पर बारा साल से काम चल रहा था वह तस्वीर याद दिलाती है कि एक्सप्रेस वे आपको आठ नव साल पहले ही मिल जाना चाहिए था लेकिन ऐसा नहीं हुआ पहले की सरकारों के जो तौर तरीके थे उसने इस एक्सप्रेस वे को पूरा होने में बारा साल लगा दिये साथियों इस एक्सप्रेस वे का इस्तमाल कॉमन वेल्ज गेम में होना था जब कॉमन वेल्ज गेत होई थी तब इस एक्सप्रेस वे का उप्योग होना था लेकिन कामन वेल खेल की जो गती की गई वही कहानी इस एक्सपरेस के भी सबूत बन गई मुझे ध्यान है कि जब प्रगती की पैठकों में मैंने इस प्रोजेक की समिश्या करने शुरू की थी तो कितने सारे पैंच पता चले थे केंद्र सरकार द्वारा निरंतर फॉलोप और हर्याना में बीजेपी सरकार बनने के बाद इसके कारे में आई तेजी ने हमें आज का ये दिन दिखाया बर्सों का इंतजार खत्म किया है भाई और भेहनों सोचिए अटकाने लटकाने और भटकाने वाली संस्कृति ने हर्याना का यहां की जनता का पूरे दिल्ली एंसियार का कितना बड़ा नुकसान किया है साथ यो पहले की सरकार में जिस तरह इस परियोजना पर काम हुआ वो एक केस्टड़ी है कि कैसे जनता के पैसे को बर्बाद किया जाता है कैसे जनता के साथ नाइंसाफिक की जाती है जब यह प्रोजेक्ट शुरू हुआ था तो अनुमान लगाया गया था कि इस पर बारा सो करोड रुपिय का खर्च होगा आज इतने वर्षों की देरी की वज़े से इसकी लागत बढ़ करके तीन गुना से जादा हो गई साथियों अगर पेरिफेरल एक्स्प्रेस वे का ये काम समय पर पुरा कर लिया गया होता तो आज दिल्ली में ट्राफिक की व्यवस्ता कुछ और होती अब इस एक्स्प्रेस वे के बन जाने से दूसरे राज्यों से आने वाली बड़ी बड़ी गाड़ियों के सामने दिल्ली के बीच से होचकर गुजरने की मजबूरी खत्म हो जाएगी वो दिल्ली में दाकिल हुए बिना ही वहां के ट्राफिक को प्रभावित किये बिना ही बाहर ही बाहर से निकल जाएगे इस एक्सप्रेश वे की बज़र से अब दिल्ली में दाकिल होने वाली गाड़ियों की संक्या में काफी कमी आएगी साथियों ये एक्सप्रेश वे दिल्ली और आसपास के इलाके में प्रदूशन को कम करने में बड़ी भूमी का निभाएगा एक तरस से देखे तो ये एक्सप्रेश वे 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 एक्स को दिल्ली NCR के लोगों को इस एक्सप्रेसवे के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ अब दिल्ली के चारों तरफ लगबग 270 किलोमेटर के एक्सप्रेसवे का नेटवर्क पूरा हो गया है भाईयों और बहनों आज ही वल्लब गड़ से मुझे सर को भी मेटरों के जरिये जोड दिया गया है अब वल्लब गड़ भी मेटरों के नक्षे पर आ गया है इससे यहां के लोगों को दिल्ली जाने में और सुविदा तो होगी ही उनका समय और पैसा भी बचेगा साथियों हमारी सरकार कनेक्टिविटी को सिर्फ एक जरूरत नहीं बल्कि देश की समुरुद्धी, सुगमता और ससक्ति करण का माध्यम मानती है हमारी कोशिद है कि देश में रोड कनेक्टिविटी, रेल कनेक्टिविटी, वाटर कनेक्टिविटी, हाइवे कनेक्टिविटी और आइवे कनेक्टिविटी का ऐसा इंटिग्रेटेड इंफा सक्तर बने जो 21 सदी की आवसकताओं को पूरा करने वाला हो जो एक दूसरे को सपोर्ट करें इस समय देश में अनेक रेलवे कोरिडोर्स, हाइवे कोरिडोर्स पर तेजी से काम चल रहा है देश के अनेक शहरों में इंटिग्रेटेड टाफिक मैनेजमेंट सिस्टिम का काम भी जोरों पर है लोगों को आने जाने में कम समय लगे शहरों में जाम की समस्या कम हो हमारे उद्योगों के पास ट्रांस्पोर्ट के आधुनिक साधन, सस्ते साधन का विकल्प हो इस दिशा में काम किया जा रहा है इन सारे प्रयासों में इस बात पर भी जोर है कि परियावरन की रक्षा हो इसके लिए ट्रांस्पोर्ट के ऐसे साधनों को बढ़ावा दिया जा रहा है जो प्रदूशन को कम करने में मदद करते हो इलेक्ट्रिक रेल लाइनों का विस्तार इलेक्ट्रिक कारों के लिए संसाधनों का विस्तार हमें इसी दिशा में ले जा रहे हैं साथियों देश में नेक जनरेशन इंफ्रसेक्टर के लिए हमने स्पीड और स्केल का भी ख्याद ध्यान रखा है बीते चार वर्षों में सरकार ने तीन लाख करोड रुपिय से अधिक खर्च करके करीब 33,000 किलोमेटर से अधिक के नए हाइवे बनाये है पहले की सरकार ने अपने साड़े साथ साल में जितने हाइवे बनाये थे उससे भी जादा हमने चार साल में बना दिये साथियों लोग वही हैं काम करने वाले वही हैं दप्तर भी वही हैं फाइले भी वही हैं लेकिन जब इच्छा शक्ती होती हैं संकल्प शक्ती होती हैं तो कोई भी लक्ष हासिल करना मुश्किल नहीं होता है यही बज़य है कि जहां 2014 में पहले, 2014 के पहले एक दीवस में सिरफ 12 किलोमेटर हाइवे बनते थे आज लगबग 27 किलोमेटर हाइवे का प्रती दिन निर्माण हो रहा है इसी गती से बारत माला प्रोजेक्ट के तहट देश में 35,000 किलोमेटर हाइवे नेटवर्स थाबित करने का काम तेज गती से आगे बढ़ रहा है सिरफ हाइवे नहीं, रेलवे कनेक्टिविटी में भी देश में तेजी से काम हो रहा है जहाँ पट्रिया नहीं थी, वहाँ तेजी से रेल नेटवर्क बिछाया जा रहा है जहाँ जरूरत है, वहाँ पट्रियों का विस्तार किया जा रहा है साथियों हमारी सरकार ने हमें सासे ही देश की आवशक्ताओं, लोगों की आशा, आकांशाओं को आगे रख करके ही काम किया है उसके हिसाब से ट्रेनों की स्पीड भी बढ़ाई जा रही है, ट्रेनों का और स्ट्रेशनों का आदुनिक करन किया जा रहा है आपने देखा होगा कि देश में बनी बीना इंजन वाली आदुनिक ट्रेन भी पट्रियों पर उतरने को आज तैयार खड़ी है ये ट्रेन मेकिन इंडिया की चमक को और बढ़ा रही है भाईयों और भेनों, सरकार देश की जलशक्ती, देश के जलसंसाधन का पूरा इस्तमाल करने पर भी जोड दे रही है देश में 100 से जादा नए वाटरवेज बनाए जा रहे है अभी कुछ दिन पहले ही बनारस में नदी रूड से देश का पहला कारगो कंटेनर आया है बनारस हल्डिया वाटरवेपर अब पानी के जहां जो से माल की डुलाई की शुरुवात हो गई है गंगा जी के मादम से यूपी पुर्वोत्तर राज्यों से जुड गया है इसके साथ ही देश में हवाई सेवा को सस्ता करने के लिए उडागन योजना चलाई जा रही है यहां हिसार में भी हवाई अड्डे का निर्मान किया गया है ताकि हिसार भी उडागन योजना से जुड सके भाई और बेहनों सरकार की नीतियों का असर यह हुआ है कि हवाई चपल पहनने बाले मेरे भाई बेहन में अब हवाई जहाज में सफर करने का होसला आया है साथियों डिजिटल भारत अभ्यान के तहट देश की हर पंचायत को ब्रॉडबेंड कनेक्टिविटी जोडने की योजना पर भी तेजी से काम हो रहा है पहले की सरकार के चार साल में ये जड़ा याद रखना पहले की सरकार में जहां चार साल में सिरफ उन साथ पंचायते साथ भी नहीं फिप्टी नाइन पंचायते ही अप्तिकल फाइबर से जुड़ पाई थी चार साल में फिप्टी नाइन वहीं हमारी सरकार में इन चार सालों में अब तक एक लाग से अधिक पंचायत को अप्तिकल फाइबर से जोड़ा जा चुका है कहां उन साथ और कहां एक लाग से ज़्यादा साथियों किसी कभी शेत्र में बढ़ती हुई कनेक्टिविटी अपने साथ रोजगार के नए आउसर भी लेकर के आती है ये हाइवे का बनना ये मेट्रो या रेल का बनना जल मार का विक्षित होना एक पूरा इको सिस्टिम बनाता है इस इको सिस्टिम का फाइदा ट्रांस्पोर्ट कंस्ट्रक्शन से लेकर मैनुफेक्टरिंग और सर्विस सेक्टर तक को होता है मुझे बहुत खुशी है कि हर्याना की सरकार नव जवानों को रोजगार के नए अफसर देने के साथ ही उन्हें रोजगार के बदलते के तोर तरीकों के लिए भी तयार करने पर जोड दे रही है स्री विश्व कर्मा काउशल विश्व विद्याले का सला न्याद इस दिशा में बहुत बड़ा कदब है ये विश्व विद्याले हर्याना और इस खेत्र के युवाओं को बदलती हुई नेचर अब जॉब के मताबिक स्कील ट्रेनिंग का काम करेगा ये विश्व विद्याले यहां के नवजवानों को अपने दम पर अपना उद्योग सुरू करने की बीशिक्षा देगा शक्ति देगा मुझे पूरी उमीद है कि कौशल के देवता भगवान विश्व कर्मा के आसिरवाद से इस विश्य विद्याले के छात्रों के लिए पविश्की राह और आशान होगी भाई यो और भेनों आज हर्याना निदियात करने के मालमले में देश में अग्रणी राज्यों में है इसमें राज्य के 22,000 से जादा छोटे लगू उद्योग और मद्दमू द्योग यानि MSME को उनका बहुत बड़ा योगदान है यह काउशल बिश्व विद्यालय यहां के MSME सेक्टर को भी मजबूत करेगा यहां के पढ़कर के निकले छात्र जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट ऐसे उत्पादों का निर्मान करेंगे मेकिन इंडिया की चमक और बढ़ाएंगे साथियों आप सभी को ये भी जानकारी होगी कि MSME सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए अभी हाल में ही बारा बड़े फैसले दिये हैं अब GST से जुड़े मेरे हर्याना के छोटे कारोबारी को एक करोड रुपिये तक का लोन सिरफ 59 मिनिट में मिल जाएगा इसके अलावा उत्पादन बढ़ाने के लिए उसके लिए मार्केट का दाइरा बढ़ाने के लिए उसके लिए प्रक्रियाओं को आसान के लिए भी कई फैसले लिए गए बाई और बहनों ये सरकार देश में कारोबारियों को ताकत देना चाहती है युवाओं को गती देना चाहती है अपने युवाओं को इनोवेशन से इंडस्ट्री की दिशा में आगे बढ़ा रही है उनके कंसेप को कैपिटल की कमी नहो इसका ध्यान रख रही है स्टार्ट अप इंडिया, स्टेंड अप इंडिया जैसी योजनाएं इसी सोच के साथ चल रही है इसी सोच की वज़ा से देश के युवागों को मुद्रा योजना के तहट बीना बैंक गारंटी 6,70,000 करोड रुपे से जादा का कर्च दिया जा चुका है इसमें सबसे महत्वण बात ये भी है कि मुद्रा योजना के माध्यम से कर्ज लेने वालों में सत्तर प्रतिसत से जादा महिलाए ही है ये योजना एक तरह से देश में महिला स्वरोजगार का बहुत बड़ा जरिया बनी है और निशित तोर पर इसका राप यहां हर्याना की मेरी बेहनों बेटियों को भी हो रहा है साथियों हमारी सरकार महिलाओं के जीवन को आसान बनाने के लिए निरंतर कार्य कर रही है चाहे देश में स्वच भारत अभियान के जरिये बने नव करोड टॉइलेट हो या फिर उजवला योजरा के तहट दिये गए लगबग 6 करोड गैस कनेक्शन दोनों ने महिलाओं की जिन्दिगी को आसान बनाया है केंदर सरकार के विजन को आगे बढ़ाने में हरियाना ने भी पूरा सहयोग दिया है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजरा और खेलो इंडिया की सबलता इसका बहुत बड़ा उदारन है खेलो में देश के लिए सबसे ज़्यादा बेडल यहां की ही बेटिया और बेटे ला रहे है कॉमन वेल्ट गेम्स हो या एशियाड हरियाना की बेटियां हरियाना के विवाओं का डंका पुरी दुनिया में बज रहा है भाई और बहनों बाजपा की सरकारे चाहे केंद्रम हो या राज्य में चाहे हरियाना में हो या राजस्तान में चाहे मद्द प्रदेश में हो या च्छतिजगड में चाहे उत्तर प्रदेश में हो या उत्तर पुर्व में सबका साथ सबका विकास के मंत्र के साथ हम काम कर रहे हैं इसका नतीजा देश में व्यापक्षतर पर आज नजर आने लगा है मुझे खुशी है कि हर्याना के लोग इन सारे प्रयासों में सक्रियता से सयोग कर रहे हैं एक बार फिर मैं आप सभी को बेस्टन पेरिफेरल एक्स्प्रेस बे मेट्रो और स्कील उनिवर्सिटी के लोकारपन और सिलान न्यास की बहुत बहुत बधाई देता हूँ आप सभी का रदय पुरवक बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ